नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे खस्ता गोजा की रेसिपी। ये मिठाई सबसे ज़्यादा यूपी बिहार में बनती है और शादियों के सीज़न में ना सबसे ज़्यादा बनती है। बहुत ही टेस्टी, बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, खाते ही मुंह में घुल जाने वाली मिठाई है। बहुत ही कम सामान और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार होती है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए पहले कटोरा लेंगे और उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो कप मैदा। हाँ जी, ये मिठाई मैदे से ही बनती है तो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे दो कप मैदा ले लिया है। अब थोड़ा सा इसे बीच में ना जगह कर लेंगे और उसके बाद अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। कोई भी मीठा चीज़ आप बनाएं उसमें हल्का सा नमक डालिए, टेस्ट बहुत अच्छा बनता है। उसके बाद यहाँ पे एक चौथाई चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर लिया है, बेकिंग सोडा नहीं लिया है, तो बेकिंग पाउडर डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने ना आधा कप से एक दो चम्मच कम मैंने घी ले लिया है और अब ये घी हम इसमें डाल देंगे। तो मैंने पूरा घी इसमें डाल दिया है और इसी के माप से मैंने आधा कप जब घी लिया था ना तो आधा कप मैंने यहाँ पे पानी भी लिया है, तो ये पानी भी हम डाल देंगे। तो ये मेजरमेंट ना एकदम परफेक्ट है, इससे आपकी मिठाई कभी ख़राब नहीं होगी। तो ये देखिए मैंने पानी पूरा डाल दिया है। अब हमें आटे को लगाना है। तो आटे को हमें रोटी की तरफ गूँथ गूँथ के ज़्यादा नहीं लगाना है, बस हल्के हाथ से इसको मसलते जाना है और इकट्ठा करते जाना है। अगर आटा यहाँ पे टाइट लगे तो हल्का सा ऊपर से पानी छिड़क लीजिए और उसके बाद इसको लगा लीजिए। तो इस तरह से हम हल्के हाथ से इस आटे को मैंने लगा लिया है और अब इसको हम दस मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे। दस मिनट हो गया है, आटा अच्छे से रेस्ट हो चुका है। तो जितना टाइट हमें डो चाहिए था उतना ही टाइट डो तैयार हुआ है। अब इसको चकले पर ले लेंगे और उसके बाद आटे को ना थोड़ा सा चिकना करेंगे ऐसे हाथों से दबा दबा के, क्योंकि मैदा है ना साइड साइड से फटने लगता है। तो इस तरह से हाथों से दबा दबा के उसको चिकना कर लेंगे और उसके बाद इसको हमें बेल लेना है। तो बहुत ही हल्के हाथों से एकदम मोटा बेलना है, पतला इसको बिल्कुल नहीं बेलना है। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने बेल लिया है। अब इसके किनारों को मैं कट कर ले रही हूँ। तो दोनों साइड से ना इस तरह से किनारों को कट करके निकाल देंगे ताकि एकदम ना जब हम इसको काटे तो एकदम शेप में अच्छे से ये कटे। अब इसके बीच में भी कट लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो मतलब रोल हमारा तैयार हो चुका है। अब इसको एक साइड में रख देंगे और दूसरे वाले को उठा के एकदम काटेंगे। तो जिस तरह से हलवाई ये मिठाई बनाते हैं ना, आज उसी तरह से मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको साइड से कट कर लिया है और अब इसको हमें काटना है। तो जितने बड़े साइज़ में आपको चाहिए उतने बड़े साइज़ में आप इसको काटिए। मैं एकदम हलवाई के जैसे ही कर रही हूँ, मतलब वो लोग भी इतना ही बड़ा बड़ा रखते हैं, इससे भी बड़ा बड़ा रखते हैं, पर मैं इतना ही बड़ा रख रही हूँ। तो सारे कट कर लेंगे इसी तरह से। और इसके लेयर्स अब आप जब फ्राई करोगे ना तब आपके दिखेंगे कि ये कितने मतलब इसके लेयर्स इसके खुल के दिखते हैं फ्राई करते समय। तो यहाँ पे देखिए काट लिया है। अब एक प्लेट में निकाल के इसको रख लेंगे।
अब इसको फ्राई करना है तो गैस पे कढ़ाई में तेल रख दिया है गर्म होने के लिए। तेल बहुत ही हल्का गर्म है, एकदम हल्का गर्म है, और उसमें हम एक एक करके ये पूरा goja डाल देंगे और इसको थोड़ी देर सिकने देंगे जब तक ये फूल के बड़े नहीं हो जाए। तो यहाँ पे देखिए थोड़ी देर में ना ये फूल गए हैं, तेल जैसे गर्म हुआ वैसे ये हल्का सा फूल गया है। तो अब क्या करेंगे, अब गैस का फ्लेम हम ना मतलब हाई कर देंगे एक मिनट के लिए, क्योंकि अभी अगर हम उठा के और इसको पलटेंगे ना तो ये टूटने लगेगा। और इसके लेयर्स आपको दिख रहे होंगे तेल में कितने बड़े बड़े लेयर्स मतलब हो गए हैं एकदम अच्छे से। एक मिनट मैंने इसको पकाया है और उसके बाद गैस का फ्लेम फिर से लो कर दिया है। और अब चम्मच की सहायता से इसको उलट पलट कर देंगे और उलट पलट के इसको गोल्डन कलर होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए उलट पलट करके अब मैं इसको गोल्डन कलर होने तक पका ली हूँ। तो यहाँ पे गोल्डन कलर आया है, लेकिन अभी भी इसका परफेक्ट कलर नहीं आया है। जैसे हलवाई लोग एकदम ब्राउन कलर का लेते हैं ना, वैसा करना है। तो थोड़ी देर और पकाएंगे। तो टोटल इसको पकने में पंद्रह मिनट लगा है और एकदम लो फ्लेम पे इसको मैंने पकाया है। तो यहाँ पे देखिए एकदम ब्राउन कलर आ गया है। एक मिनट के लिए मैंने फिर से आँच को एकदम तेज़ कर लिया था, क्योंकि मैदा है ना, मैदा तेल पीता है। तो तेज़ आँच आँच को एकदम तेज़ कर दीजिए और इसको एक एक मिनट तक तेज़ आंच पे पकाइए, तेल पूरा अच्छे से निकल जाएगा। तो यहाँ पे सारा goja मैंने निकाल लिया है। अब चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पैन में दो कप चीनी डाला है और एक कप मैंने पानी डाला है। जितना आप चीनी डाल रहे हैं उसका आधा पानी डालिए तो चाशनी आपकी बहुत अच्छी परफेक्ट बनेगी। तो अब यहाँ पे देखिए चीनी को घुलने देते हैं। चीनी अच्छे से घुल चुका है और चाशनी हल्की हल्की रेडी हो चुकी है। तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची का एसेंस। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे इलायची का पाउडर डालिए और आधा चम्मच नींबू का रस डालेंगे। जब हम goja इसमें डालें तो चीनी जो है जम के goja में जम चिपक नहीं जाए, इसलिए मैंने नींबू का रस डाला है। और अब चेक कर लेते हैं कि चाशनी हमारी रेडी हुई है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए एक तार हल्की सी बननी चाहिए, तो उतनी बन रही है, तो मतलब चाशनी हमारी रेडी हो चुकी है। अब गैस को कर देंगे बंद और इसमें हम ये सारा goja एक एक करके डाल देंगे। और डालने के बाद इसको हमें दस पंद्रह मिनट छोड़ देना है चाशनी के अंदर ही, ताकि चाशनी अंदर तक अच्छे से घुस जाए goja के अंदर। तो यहाँ पे देखिए अब मैं दस मिनट इसको छोड़ दूँगी इसी में डाल के। दस मिनट हो चुका है और अब चलिए गोजे को एक एक करके बाहर निकाल लेते हैं चाशनी में से। तो ये देखिए क्या मस्त बनी है ना। मैं तो हमेशा अपने घर जाती हूँ ना तो ये मिठाई बहुत टेस्ट लेके खाती हूँ, बहुत मज़ा आता है। तो इस तरह से मैंने goja की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है। और ये देखिए क्या लेयर्स दिख रहे हैं ना, और रस क्या मस्त दिख रहा है ना। अब इसको तोड़ते हैं, देखिए तो बाहर से एकदम क्रिस्प और अंदर से सॉफ्ट और रसीला, क्या मस्त मज़ा आता है खाने में इसको। तो इस तरह से ये goja की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friends.